So hi my YouTube family, कैसे आप सभी लोग? एक नया सर्किट, एक नए दिन की शुरुआत के साथ में बहुत दिनों बाद मैं इस तरह के कुछ एक वीडियो बना रहा हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं। आज मैं आपको double BQ circuit का कंसेप्ट बताऊंगा। ये दो पार्ट में रहने वाला है। तो पहले हमको एक आईसी में आपको डिफाइन करूंगा, तो सबसे यूनिक आईसी है और ये वर्ल्ड क्लास वर्ल्ड क्लास इसको हम वीडियो बोल सकते हैं, मे बी यूट्यूब में पहला, क्योंकि हो सकता है कि यूट्यूब में अब तक इस सर्किट के बारे में ज़्यादा डिटेलिंग अभी तक नहीं दी गई है खोल के और ये बता के कि ये एक्सटर्नल एक स्विचिंग सर्किट है जिसको हम टर्बो बीक्यू कहते हैं। आपने कंसेप्ट देखे होंगे बहुत से मोबाइलों में, आप देखें ओप्पो के मोबाइलों में या रियलमी के मोबाइलों में, अलग अलग मोबाइलों में आप देखते होंगे कि दो BQ आपको दिखते होंगे, या मीडियाटेक के खास तौर पे CPU के कंसेप्ट में आपने दो BQ अगर देखे होंगे तो उसमें दोनों BQ में से एक BQ तो आप समझते हैं कि जो आपके फाइव वाला है वो तो वो काम कर ही रहा है, दूसरा BQ का क्या काम है। तो आइए आज हम दूसरे BQ का काम समझेंगे और उसमें पर्टिकुलर उसकी लाइनें और उस पर क्या क्या आपको मिलने वाला है, तो वो सारे कंसेप्ट हम इसको समझेंगे ताकि आप इसको बहुत बेहतर तरीके से बना सकें। और दोस्तों वीडियो शुरू करने से मैं पहले कहना चाहता हूँ कि अभी हमारे 28 जनवरी बैच के लिए एडमिशन की सीटें सिर्फ मात्र 3 या 4 ही हमारे पास में बची हुई हैं। आप वो 3 और 4 सीटों को पा सकते हैं। आपको सिर्फ एमडी सर को कॉल लगाना है, अपनी डिटेलिंग देनी है और आपको क्या पढ़ना है, क्या सिलेबस है, सब कुछ कॉल पे जानकारी लेनी है। Hostel और मैथ्स मैं बता दूं यहाँ पे बिल्कुल फ्री होता है। ये एक वन एक देश एक कोर्स के जैसे है। हमारे यहाँ कोई 10-15 कोर्सेस नहीं होते कि अभी आप बेसिक सीख लो फिर एडवांस सीख लेना फिर ये फिर वो फिर। हमारे यहाँ एक ही कोर्स में हमारा बेसिक टू एडवांस सिखाया जाता है। मतलब पहले हम हार्डवेयर सिखाएंगे, फिर हम सॉफ्टवेयर सिखाएंगे, उसके बाद हम EMMC लेके जाएंगे और उसके बाद दोस्तों हमारा जो कोर्स है वो चलता है उसके 3 महीने के बाद में एग्जैक्टली आपकी दुकान पर, जो हम आपको वहाँ पर लर्निंग पॉइंट आउट वहाँ पर आ, और उसके बाद आप जब यहाँ से सीख के जाएंगे तब आप 3 महीने अपनी दुकान पे काम करेंगे प्रैक्टिस के रूप में, वो प्रैक्टिस हम आपसे करवाएंगे। 1 महीने के बाद जब आप सीख के जाएंगे तो उसके बाद हम प्रैक्टिस करवाएंगे, क्योंकि आप भी जानते हैं कि 1 महीने में बहुत सारी चीज़ें सीखी नहीं जा सकती हैं। अभी 98% इंस्टीट्यूट क्या करते हैं कि 4G, 5G, 6G सब एक ही दिन में दे देते हैं, बच्चों को समझ में आया नहीं आया या कल वो भूल गए उनको फिर पता नहीं चलता है। इसलिए हम हर चीज़ अपडेट के रूप में देते हैं। अभी हमने हाल में ही अपने ग्रुप में 5G network के ज़बरदस्त अपडेट डाले हैं, अब 5G charging के अपडेट डालेंगे। तो ऐसे कर करके हम उनको धीरे धीरे और लर्निंग पॉइंट पर सिखाएंगे, क्योंकि शुरुआती टर्म्स पूरा क्लियर होना बहुत ज़रूरी है, नहीं तो वही वाली बात होगी। आजकल के जितने भी ऑनलाइन के टीचर देखो तो एक ही राग बोलते हैं कि भाई जब तक मेरे पहले वीडियो नहीं देखोगे आखिरी के वीडियो क्लियर नहीं होंगे। सो आपने भी ये चीज़ समझी होगी अगर आपने कहीं ऑनलाइन पढ़ा होगा कि पहले के वीडियो देखो तब आखिरी के क्लियर होंगे। इसलिए जब तक पहले की क्लासेस क्लियर नहीं होंगी आखिरी की क्लासेस क्लियर नहीं होती है। सो Asia Telecom कभी भी 2 दिन 3 दिन की EMMC क्लासेस नहीं देता है। हमारी EMMC क्लासेस लगातार 6 और 7 दिन की होती है, जिसमें आपने 7वें दिन तक अपने ब्लैक पेस्टेड पे काम करना है और EMMC का बेस्ट लेवल पे नॉलेज उठाना है विद प्रैक्टिकल। EMMC की क्लास में हमारा ऐसा नहीं होता है कि कोई टीचर आया और उसने 5 या 6 ए की आईसी उठाई लगाई और बस उसी में आपको सारी प्रोग्रामिंग दिखा दी और जय हिंद जय भारत कर दिया। हमारे यहाँ प्रैक्टिकली स्टूडेंट के मोबाइल पर ही काम किया जाता है और उस मोबाइल को Live करके फिर उसमें क्या फॉल्ट आते हैं क्या एरर आते हैं उसको समझा जाता है।
हार्डवेयर की क्लास हमारे यहाँ फुल डायग्नोस की क्लास होती है। जो भी हम पढ़ाते हैं, अगर हमने बोर्ड में लाइन खींची तो वो लाइन भी हम बोर्ड में दिखाते हैं कि वो लाइन है या नहीं है। वहाँ पे वोल्टेज, फ्रिक्वेंसी हर एक की बात करें तो वहाँ पर हम प्रैक्टिकली डायग्नोस कराते हैं, वो भी ऑन सेट में, वो भी स्टूडेंट के हम जो फॉल्टी सेट है उसमें ही डायग्नोस करके हम ये सारा काम करते हैं। सो आप एडमिशन ले सकते हैं क्योंकि हम तीसरे दिन में लाइव पावर, चौथे दिन में CPU कराएंगे, इस बात की guarantee देता है Asia Telecom. और 12 घंटे कहने का नहीं है, 12 घंटे यहाँ रियल्टी के होते हैं, सिर्फ 15 मिनट छुट्टी के होते हैं, वो भी दो, सिर्फ आपको सिर्फ पूरे दिन में दो छुट्टी मिलती है और पूरे कोर्स के दौरान आपको एक दिन की भी छुट्टी नहीं देते, कोई संडे मंडे कोई ट्यूसडे नहीं। और ये हमारा पैटर्न ऐसा नहीं होता है कि हम दिन में आपको इतना कम पढ़ाएं कि रात में आपके Hostel आना पड़े आपको पढ़ाने के लिए। सो हमारा हॉस्ट रात हमारी सोने की होती है ताकि हम दिन में तब ज़बरदस्त काम करें, क्योंकि अगर आप रात में भी अगर अपने डाउट लेकर बैठे हैं तो मुझे नहीं लगता है कि दिन में आप क्या ही क्लियर करके गएंगे। तो इसलिए एक बार Asia Telecom में जाओ, लाइव फेसबुक देखो, लाइव क्लास देखो, आज की क्लास देखो, जिस दिन आप ये देख रहे हो उस दिन की लाइव क्लासेस देखो, क्योंकि Asia Telecom पूरे भारत में एक है जो पूरे लाइव क्लासेस करता है। डे वन से डे आखिरी तक हमने एक एक बच्चे को दिखाता है। हमारा कंसेप्ट ऐसा नहीं है कि हमारे दुनिया भर के कोर्सों के बच्चों को हमने एकजुट करके एक वीडियो बना के डाल दिया कि देखो हमारे यहाँ तो पचास हज़ार पचास सौ हमारे यहाँ स्टूडेंट आते हैं। हमारे यहाँ जितने स्टूडेंट आते हैं हम उन्हीं को बिठा के उन्हीं का वीडियो बनाते हैं। और वीडियो ऐसा नहीं होता है, एडिटेबल वीडियो होता है जो लाइव है, क्योंकि वही वीडियो लाइव में भी फेसबुक में चल रहा है, वही वीडियो हम फेसबुक में से बाहर यूट्यूब में भी डालते हैं। So thank you very much. Call करके अपनी एडमिशन बुक करा लो। एज कॉलिंग का कोई भी टाइम नहीं है, आप सुबह आठ बजे करो, रात के आठ बजे करो, आप दिन के बारह बजे करो या रात के बारह बजे। चलो बात करते हैं double BQ circuit. पहले मैं इसका आईसी का एक नाम देना चाहूंगा। इस आईसी का बेसिकली इस आईसी को बीक्यू नहीं लिखा होता है, इस आईसी के ऊपर लिखा होता है सी डी डी ई ए, इस तरह की कोडिंग होती है। और आप देखे होंगे कि यहाँ पर आपको दो आईसियाँ दिखाई दे रही हैं और यही हमारे double BQ का सर्किट है, क्योंकि एक बीक्यू तो हम इसको प्राइमरी कहते हैं, जो हमारा मेन फंक्शन जिसको चार्जिंग जिसको हम बोलते हैं वो एक्टिवेट करता है। उसके बाद जो दूसरी बीक्यू होती है उसको हम सेकेंडरी या फिर हम कहते हैं एक्सटर्नल। तो ये बेसिकली हमें एक एक्सटर्नल सर्किट होता है जो कि टर्बो चार्जर की तरह काम करता है और बेसिकली आपकी चार्जिंग को टर्बो बनाता है, मतलब आपकी चार्जिंग को अच्छे एम्पियर मिले इसके लिए ये काम करता है। अगर हम इसकी एक फ़ोटो मैं आपको यहाँ पर अपलोड करके दिखाऊं, नोटिस कीजिएगा, तो ये देखिए, नोटिस कीजिए, ये देखिए, ये आपका बीक्यू है। ये देखिए कुछ इस तरह का आपका बीक्यू यहाँ पर आपको दिखने वाला है। हम इस बीक्यू की पूरी बात करेंगे और इस बीक्यू के सारे पिन पे हम सारे पॉइंट ऑफ व्यू के हिसाब से इस पे हम डालेंगे। ये हमारा नोज कट पॉइंट है। ऑब्वियस है कि यहाँ से हमारा एंटी क्लॉकवाइज चलेगा, एक दो तीन चार पाँच छः इस तरह से लेकर यहाँ तक हमें चौबीस आएंगे। अब हमें देखना यह है कि इस बीक्यू पर बेसिकली किस तरह से सर्किट बना है, आइए बात करते हैं। और ये यूट्यूब में पहला एक वीडियो होने वाला है जिसमें BQ को, सेकंड BQ को, टर्बो BQ को एक्सप्लेन किया गया है। और दोस्तों जिस तरह से अगर आपके पास जाएगा 102% आप इसको बना लेंगे। बस आपको ये देखना है कि किसी भी आईसी को तभी निकालना है जब उसके प्रॉपर इनपुट आ रहे हो और आउटपुट ना बन रहा हो तो ही आईसी को निकालना है। चलिए बात करते हैं इस BQ में लाइनों को हम डालते जाते हैं और क्लियर करते आते हैं। जो हमारी पिन नंबर वन है और पिन नंबर वन है इसमें बिल्कुल वही है। देखो इसमें 98% सारी पिनें बिल्कुल एग्जैक्टली वही होंगी जो BQ one में होंगी। BQ two में कुछ ही पिन हमारी चेंजेस हुई हैं और वो पिन का खुलासा मैं आज इस वीडियो में यूट्यूब में आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। और यहाँ तक कि मैं अपने ग्रुप में इससे कहीं ऊपर और बेहतर तरीके से मैंने 5G charging का सर्किट वहाँ पर डाला गया है ताकि बच्चों के पास आए तो वो इमीडिएटली वहाँ पर डिटेक्ट भी कर सके। और वहाँ पर मैंने मोबाइल में, पीसी में मैं प्रैक्टिकली करके भी वहाँ पर मैं उनको दिखाता हूँ, उनको डायग्नोस करके, उनको ढूंढ के, उनको वोल्टेज सारी चीज़ें भी मैं उनको बताता हूँ। सो अगर मैं बात करूँ भाई एक नंबर के पिन पे इसको पाँच वोल्ट आएगा। आप एक काम कर लो, आप लोग है ना जो जो वीडियो देख रहा है आप एक नोट्स बना लो, कॉपी लिखो, ठीक है। यहाँ पर BQ का नाम C D D D E और BQ turbo BQ का नाम लिखो या एक्सटर्नल आप स्विचिंग सर्किट आप इसका नाम लिख सकते हैं। और सब लोग पॉइंट के हिसाब से आप उसमें लिखते जाओ कि पहले पिन पे क्या आ रहा है। तो पहले पिन पे पाँच वोल्ट आएगा जो कि बी बस से आ रहा है, ठीक है। ये आपको पता ही है आपकी OBP over voltage charging protection से आ रही है, जो अभी दो तीन चार चार OBP लग रही हैं। मैंने एक रियलमी के फ़ोन में अभी इस क्लास में पढ़ाया था, अपनी लेटेस्ट क्लास में पाँच OBP use की गई है साहब, उसके अंदर फाइव OBP, आप बिलीव नहीं करेंगे, मतलब मॉसफेट ही उसमें दो यूज़ किए गए, तीन मॉसफेट यूज़ की गई, एक आईसी यूज़ की गई है। खैर तो अगर हम यहाँ पे बात करें दूसरे नंबर की पिन, अच्छा आपने देखा होगा कि इसके जो पुराना BQ है, जो मतलब रनिंग BQ है, उसमें आपको 24 नंबर पे भी बीप मिलता है और एक और 24 के साथ बजर आता है, पर इसमें ऐसा कुछ भी नहीं है। 24 नंबर के साथ में एक पिन यहाँ पर डाली गई है, मैं आपको दिखाता हूँ, और उस पिन को एक कैपेसिटर के साथ में ग्राउंड कर दिया गया है और इसका नाम दिया गया है डी सेलेक्ट। तो ये पिन आपकी मेजर करने की, इस पिन को आपको मेजर करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आप इस पिन को इग्नोर कर सकते हैं। ये जो हमारी डी सेलेक्ट करके पिन है, इसके साथ एक कैपेसिटर होता है। ये कैपेसिटर नॉर्मल कैपेसिटर है, जिस तरह का कैपेसिटर आपको MID में या PMID में दिखता है उस तरह का कैपेसिटर है। अब अगर मैं बात करूं पिन नंबर 24 में आपको डी सेलेक्ट की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आपको इसको चेक करने की ज़रूरत नहीं है, बट ये ज़रूर चेक कर लेना कि ये शॉर्ट तो है नहीं है। हालांकि इंटरनली सर्किट के अंदर इसमें क्या वोल्टेज आता है, क्या आता है, ये थोड़ा खुलासा हम क्लास में करेंगे तो ज़्यादा बेटर है, बट अभी यहाँ पर आपको यूज़ करने की ज़रूरत नहीं है। अच्छा, अब इसकी क्या क्या पिन है, सेम है, पहले हम वो डाल देते हैं और क्या क्या पिन है फिर बाद में डिफरेंट हम उसको क्लियर करते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले अगर हम इसकी पिनें डाल दें तो दूसरे तीसरे नंबर पे यहाँ पे चेंजेस हैं, ठीक है। चौथे नंबर की अगर हम बात करेंगे तो चौथा नंबर, अगर ये एक मीडियाटेक का सर्किट है दोस्तों, तो चौथा नंबर अगर ये देखो इसमें कैसा होता है ना, मीडियाटेक और क्वालकॉम के आपको तो पता ही है अलग अलग बीक्यू में अलग अलग सर्किट बनता है। अगर ये चौथा सर्किट है तो यहाँ पर स्टैट जो कि एक एलईडी इंडिकेटर की पिन होती है वो होता है। बढ़िया आप देख लेना कि भाई ये मीडियाटेक और क्वालकॉम में किस में एनसी होता है, तो इसमें एक में एनसी होता है। पाँचवें नंबर और छठवें नंबर पे सेम एच डी एस सी एल की सप्लाई जाएगी, जो कि पाँचवें नंबर पे आपको एस सी एल मिलने वाला है और यहाँ पर आपको मिलने वाला है S D A. S C L आपको मिलेगा सेम वही 1.8, यहाँ पर भी आपको सेम 1.8 और सेम आपको यहाँ पर जी आर मिलने वाले हैं, जो कि आपको इस आईसी के इस पिन पे आपको देखेंगे आप, ठीक है। अब इसके बाद बात करते हैं सातवें नंबर की पिन पे। सातवें नंबर की पिन पे भी आपको सेम I N T की सप्लाई मिलने वाली है, इंटरप्टेड, वही पुलअप रजिस्टर एट टेन के रजिस्टर के साथ में, जिसमें 1.8 वोल्टेज की सप्लाई आपको यहाँ पर मिलने वाली है। अच्छा, यहाँ पर अगर हम बात करेंगे, अभी इसमें मैं पूरा वो रजिस्टर डालने नहीं चाह रहा हूँ, मैं तो आपको सिर्फ मेन सप्लाई के बारे में बता रहा हूँ, क्योंकि जो आपने बीक्यू पढ़ा है वो एग्जैक्टली वही है। अब मुझे कमेंट करके बताना अगर किसी को कुछ भी नहीं पता है बीक्यू के बारे में नॉलेज नहीं, तो मैं बीक्यू का एक प्रॉपर वीडियो बनाऊंगा कि रजिस्टर कितने ओम्स का पुलअप है कि क्या है, ये सारी चीज़ें मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा। आठवें नंबर में हम देखें कि हमारे पुराने बीक्यू में एनसी था, बट यहाँ पे सप्लाई है। और नौवें नंबर पे ऑब्वियस है इसकी सेम सप्लाई रहने वाली है, और ये सप्लाई रहने वाली है सीई चार्जिंग इनेबल की सप्लाई, जिसमें आपने देखा कि क्वालकॉम के अंदर टेन के का रजिस्टर पुल डाउन होता है और बेसिकली, बट अगर मैं यहाँ पर बात करूँ मीडियाटेक के अंदर यही टेन के के साथ में ये सीपीयू के अंदर भी जाता है। बट uh, हम बात करेंगे इसका दसवें पर भी हम देखें तो हमारा एनसी होता है पुराने में, पर यहाँ पर सप्लाई है। ग्यारहवें में भी इसमें सेम सप्लाई है, जो कि है टीएस टेम्परेचर सेंसिंग, जिसको हम थर्मल सेंस कहते हैं, और यहाँ पे आपको 2.5 वोल्टेज देखने को मिलने वाले हैं। तो ये 2.5 वोल्टेज आपको मिलेंगे, जो कि डिवाइडर सर्किट से बनता है, जो कि रीजन से मिलकर बनेगा आपका। और ये डिवाइडर सर्किट इसलिए बनता है क्योंकि भाई आईसी भी चाहती है कि जो वो वोल्टेज वो सेलेक्ट कर रही है वो वोल्टेज सही है कि नहीं है, उसके लिए उसको एक ढाई वोल्टेज यहाँ पर बनाना है। अच्छा, उसके साथ में 12 नंबर की पिन पे एक सप्लाई एक लिखी होती है क्यू ओ एन। अच्छा, मीडियाटेक में तो ये आपकी एनसी होती है, क्वालकॉम के अंदर क्या होती है मुझे कमेंट करके बताना, मैं बताऊंगा आपको। क्वालकॉम में बेसिकली सप्लाई आपकी पावर की के अंदर जाती है, बट उसके साथ एक स्विचिंग डायोड यूज़ किया गया है सीरीज में। और 14 और 13 और 14 सेम आपका आउटपुट होता है, जिसको हम कोडिंग में बैट बुलाते हैं, ठीक है। 16 और 15 आपकी बीपीएच की लाइन होती है, और जिसको हम अगर मीडियाटेक होगा तो हम सिस्टम बुलाते हैं। और 18 और 17 हमारा यहाँ पर ग्राउंड होता है। तो देखो एग्जैक्टली सेम चीज़, कुछ अलग नहीं अगर हम बात करें तो। अगर हम यहाँ पर 20 और 19 की बात करेंगे तो यहाँ पर स्विचिंग होगी सेम, यहाँ पर भी आपको एक कॉइल देखने को मिलेगा, और ये कॉइल आपको आगे बीपीएच की लाइनों पर आईसीओ में कनेक्टेड मिलेगा, और यही बीपीएच आपको यहाँ से कनेक्टेड मिलेगा इस तरीके से। सो, जैसा कि पुराना बीक्यू का कुछ नया नहीं, बट यहाँ पे कुछ सप्लाई चेंज हुई है जो कि मैं आपको बताऊंगा। यहाँ पर आप डीएसओ से स्विचिंग चेक कर सकते हैं, और यहाँ पर जो वोल्टेज आपको मिलेंगे वो एक 3.6 स्टेबल वोल्टेज मिलने वाले हैं।
फिर इक्कीस नंबर पे आपको बूट का ऑप्शन यहाँ पर दिया है और इस बूट में आपको पता ही आपको एक सीरीज में कैपेसिटर होता है, एक और आपको चार और एक और आपको आठ, इस तरह के आपके बूस्ट वोल्टेज आपको मिलते हैं, जो कि यहाँ पर भी है। मतलब दो बूस्ट कैपेसिटर होंगे, एक पहले बीक्यू में एक दूसरे बीक्यू में। बट अब बाईस की बात करेंगे तो बाईस में आपको पॉइंट दिया हुआ है आर ई जी एन, रीजन का पॉइंट है। यहाँ पर आपको पाँच वोल्ट देखने को मिलेंगे, तो ये बाईस नंबर पे आपको ये पॉइंट दिया हुआ है। तेईस नंबर पे आपको पी एम I D का पॉइंट दिया हुआ है, जो कि वहाँ पर भी यूज़ किया गया है। जैसे कि हमने देखा कि पुराने हमारे उसमें भी तेईस नंबर पे पी एम I D है, तो यहाँ पर भी हमको एक पी एम I D का पॉइंट दिया है, जिसके साथ एक कैपेसिटर पैरेलल गया है और यहाँ पर आपको पाँच वोल्ट या पाँच से थोड़ा कम वोल्ट आपको देखने को मिलने वाले हैं, जो कि एक मॉसफेट लगा हुआ है आईसी के अंदर, जिस तरह से, से वो फंक्शन एक काम कर रहा है। तो फिलहाल मैंने इतनी सप्लाई आपको डाली है। अब मैं कलर, कलर चेंज करूंगा अपनी दूसरी सप्लाई के लिए, ताकि आपको समझ में आए कि बाकी सप्लाई हमारी क्यों और क्या है। अब पॉइंट क्या है कि चेंजेस क्या है, तो चेंजेस है pin number दो, पिन नंबर तीन, pin number आठ, pin number ten, and everything is as similar as before, जो कि पहले था, बाकी सब कुछ चेंज है। उसको छोड़ो तो सब कुछ चेंज है, और देखा जाए तो सिर्फ चार, चार ही पिन चेंज आएगा गैस। तो सबसे पहले मैं पिन नंबर दो और पिन नंबर तीन की बात करूंगा। तो पिन नंबर दो पर ध्यान दीजिएगा और पिन नंबर तीन पर, यहाँ पर जो सप्लाई डाली गई है वो डाली गई है डाटा प्लस डाटा माइनस की। सो बेसिकली चार्जिंग में आपने देखा होगा कि डाटा प्लस डाटा माइनस तो CPU में जाता है, पर क्योंकि वो एक फोर्स चार्जिंग जिसको हम बोल सकते हैं कि जब हाई चार्ज बनाना चाहता है, हाई एम्पियर जब सर्किट को सर्किट में लाता है, तो वो बेसिकली क्या करता है, चार्जिंग के अंदर जो डाटा प्लस डाटा माइनस होते हैं वो शॉर्ट हो जाते हैं। उस कारण क्या होता है, चार्जिंग डिडक्ट तो हो गई, हो गई पहले ही डिडक्ट हो गई, पर अब वो एम्पियर बढ़ जाते हैं। जैसे कि उनको लगता है कि हाँ भाई आपने चार्जर का यूज़ किया गया है, नॉर्मल चार्जर एक यूएसबी केबल जिसमें प्लस माइनस का है, अब आपको हम डाटा प्लस डाटा माइनस जब आपका शॉर्ट हो गया है तो आपका जो एम्पियर है वो बढ़ जाता है। तो यही चीज़ होता है, तो यही सीन होता है जब डाटा प्लस डाटा माइनस में कोई लाइन शॉर्ट हो जाए, सो अभी बायस के बाईपास की, तो यही सीन होता है जब डाटा प्लस डाटा माइनस में कोई लाइन शॉर्ट हो जाए तो हम क्या करते हैं, डाटा प्लस और डाटा माइनस की एक लाइन अगर शॉर्ट हो जाए तो हम CPU को उसको बाईपास करके हम जो कि उसकी चार्जिंग आईसी है, जो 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 भी चार्जिंग आईसी है, जैसे मीडियाटेक के अंदर जनरली आपको पी के अंदर देखने को मिलेगी, या आप अगर देखें तो क्वालकॉम के अंदर आपको जो पीएमआई है उसके अंदर देखने को मिलेगी, तो उसको हमें से वापस में जोड़ना होता है, जंपर करना होता है, वहाँ पर एक पुलअप सर्किट बनता है एक वन के के साथ। बट अगर हम यहाँ पर बात करें तो दो नंबर पे आपको डाटा प्लस देखने को मिलेगा और तीन नंबर पे डाटा माइनस। यहाँ पे आपको वोल्टेज मिलेंगे पॉइंट सिक्स से तीन वोल्टेज, पॉइंट सिक्स से तीन वोल्टेज, और इस ये इसके साथ में एक रजिस्टर होगा वन के का। अच्छा, ये वन के का हो सकता है, तीन सौ ओम्स का भी हो सकता है, ऐसा नहीं है कि वन के फिक्स है। और उसके बाद इस तरह का ये सर्किट होगा जो कि ये CPU के अंदर जाएगा और यही चीज़ आगे जाकर बेसिकली अगर मैं बात करूं D माइनस और D प्लस आपके बी टू बी कनेक्टर पे जाएगी इस तरीके से। तो इस तरीके से एक सर्किट आपको मिलने वाला है। तो आप ध्यान रखना BQ के अंदर जो आईसी है टर्बो, उसमें आपको दूसरे और तीसरे नंबर पे आपको डाटा प्लस डाटा माइनस की लाइन मिलेगी। अगर इसकी एक भी लाइन ओपन हो गई, फॉर फॉर एग्जांपल अगर मान लेते हैं इसकी ये लाइन, अगर हम मान लेते हैं इसकी ये लाइन, ये लाइन ओपन हो गई या लाइन नहीं आ रही, तो आपको फेक चार्जिंग आपको देखने को मिलेगी, या हम इसको बोल सकते हैं स्लो चार्जिंग। जैसे कि हमने D plus D minus open हो जाता है तो स्लो चार्जिंग आपको मिलेगा। अब हम बात करते हैं आठवें नंबर पे आपको क्या मिल रहा है। आठवें नंबर पे एक हंड्रेड के का रजिस्टर होता है और वो लाइन जुड़ी होती है आपकी बीपीएच लाइन से, मतलब आपको यहाँ पर चार वोल्ट ही देखने को मिलेंगे। तो ये आपको देखना है कि इंश्योर करना है कि आपको बराबर वोल्टेज आ रहे कि नहीं आ रहे। तो हंड्रेड के का रजिस्टर होता है और ये सीरीज में होता है। ये रजिस्टर अगर आपका ओपन हो हो गया या ये रजिस्टर आपका निकल गया तो आप चाहें तो आप इसको जंपर मार सकते हैं। बाकी आप इस पर हंड्रेड के का रजिस्टर लगाएंगे तो भी आपका काम हो जाएगा। सो ये आपको इंश्योर करना है कि आठवें नंबर पे आपको बीपीएच की लाइन जानी चाहिए। और जो एक बचा है वो दसवें नंबर पे, वहाँ पर जो सर्किट बना है वहाँ पर भी एक रजिस्टर डाला गया है जो कि अलग-अलग सर्किट में, मतलब जैसे मीडियाटेक हो गया या क्वालकॉम हो गया, उसमें अलग-अलग तरीके से यहाँ पर बनाया गया है। यहाँ पर अगर मैं आपको ये दस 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 नंबर की पिन बताऊँ तो ये पिन का नंबर है I L I am, जिसके साथ एक रजिस्टर डाला, जिसके साथ एक रजिस्टर को ग्राउंड किया गया है। अब इस रजिस्टर की क्या वैल्यू है अगर आप ये पता करना चाहते हैं तो भाई पता है तो कमेंट करके बताओ, देखे तो किन किन को क्या क्या नॉलेज है, और अगर नहीं पता है तो मुझे मैसेज करो, मैं आपको मैसेज में उस रजिस्टर की वैल्यू बताऊंगा कि वहाँ पर रजिस्टर की वैल्यू कितनी होगी। थोड़ा बहुत थोड़ा ट्रिकी मुझे भी करने दो, मुझे भी छोड़ दो भाई साहब, ताकि मुझे आपसे कनेक्ट होने का मौका मिले। तो मुझे मैसेज करके रजिस्टर की वैल्यू पूछना, मैं बता दूंगा। नंबर नीचे दिए हैं हमारे एमडी सर के। और अगर एडमिशन लेना है तो ज़रूर एडमिशन लेना। मैं आपको कोई बाईपास करके नहीं पढ़ाऊँगा, मैं आपको कहीं ऐसा नहीं कि कोई मॉसफेट इतने अंदर तक लेके घुसा दिया कि आपको एटॉमिक स्ट्रक्चर बता रहा हूँ, आपको न्यूट्रॉन प्रोटॉन इलेक्ट्रॉन। भैया भाई साहब आप मोबाइल रिपेयरिंग कर रहे हैं, आपको न्यूट्रॉन इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन सीखने की ज़रूरत नहीं है। आपको सीखना है बोर्ड पे क्या काम होना है, तो वो तरीके से आसान है। तो इतना कॉम्प्लिकेटेड होने की ज़रूरत नहीं है, साइंस नहीं घुसाना है हमको, फिजिक्स नहीं घुसाना है, बट हमको सर्किट इस तरह से सीखना है कि हम दूसरों को सिखा दें, पर हमको न्यूट्रॉन प्रोटॉन इलेक्ट्रॉन सीखने की ज़रूरत बिल्कुल नहीं है। तो ये मैं आपको बिल्कुल नहीं सिखाने वाला।
और मैं आपको बेहतर जितने भी एडवांस लेवल पे सर्किट हैं वो आपको सिखाऊंगा, और सर्किट कैसे पढ़ते हैं, आईसी कैसे पढ़ते हैं और अपडेट कैसे होते हैं, एक टीचर कैसे अपडेट होता है, हम कैसे होते हैं या दूसरे कैसे होते हैं, वो मैं आपको बताऊंगा, ताकि आप टीचरों पर निर्भर ना हो। देखो हमारे इंस्टीट्यूट कभी भी ऐसा नहीं है कि हम किसी स्टूडेंट को एक टीचर पर निर्भर करके छोड़ दें कि भाई साहब यहाँ जाने के बाद में कॉल करना अगर कोई दिक्कत हो तो, बिल्कुल नहीं, आपको अपने सोल्यूशन बनाने आने चाहिए, ठीक है। तो एक रजिस्टर्ड वैल्यू यहाँ पर सिर्फ ग्राउंड होता है, तो ये कह सकते हैं कि जिस तरह के एक सी की सप्लाई थी एक इनेबल करने की, यहाँ पर भी आपको एक इनेबल करने की सप्लाई यहाँ पर दी गई है। पर ये क्या काम करती है मैं आपको व्हाट्सएप पर बताऊँगा। सो, आप देख सकते हैं ये पूरा सर्किट, और बहुत लंबा वीडियो ना करते हुए फ़िलहाल मैं चाहूँगा कि इस वीडियो को इतना रहने दूँ। अब इसके बाद एक बार मैं डायरेक्ट आईसी पे ले जाता हूँ ताकि आपको आईसी पे भी थोड़ा सा प्रैक्टिकली पता चले कि वहाँ पर क्या होने वाला है। सो, इस वीडियो को समझ लो, ये यहाँ पर पूरा काम मैंने बताया हुआ है ए ए बी एस में। तो अगर मैं आपको बोलूँ ये आपका नोज कट पॉइंट है, तो यहाँ पर आपको पाँच वोल्ट देखने को मिलेंगे, यहाँ पर पॉइंट सिक्स मैक्सिमम मैंने आपको बता दिया है पॉइंट सिक्स। ये आपकी स्टेट की लाइन है, एलईडी का, ये आपको चेक करने की ज़रूरत नहीं है तब जब आप चार्जिंग चेक कर रहे हैं। हालांकि ये भी एक फॉल्टी हो सकता है पर चार्जिंग के मामले में नहीं। तो अगर मैं बात करूँ यहाँ पर आपको 1.8, यहाँ पर 1.8, ये आपका एच डी ए है, ये आपका एच सी एल है, यहाँ पर 1.6, ये आपका आई एन टी है, ठीक है। अब यहाँ पर आप देखेंगे तो यहाँ पर आपको एक हंड्रेड के का रजिस्टर लगा मिलेगा, और ये रजिस्टर आपको कौन से होगा, बी पी एस से। अब आप खुद ही देख लो कि यहाँ पर कितने वोल्टेज आपको मिलने वाले हैं। उसके बाद में इस लाइन के साथ में आपको ये लाइन आपकी CPU के अंदर जाएगी अगर मीडियाटेक होगी, और अगर क्वालकॉम होगी तो सिर्फ एक रजिस्टर के साथ में ग्राउंड हो जाएगी, और ये रजिस्टर टेन के का होने वाला है इस तरह से कुछ, ठीक है। और ये आपका वही एक रजिस्टर जो कि पैरेलल में लगा हुआ है, बहुत ज़्यादा हाई वैल्यू का ये रजिस्टर होता नहीं है, तो ये रजिस्टर को बेसिकली पुल डाउन किया गया है। यहाँ आपको टीएस की सप्लाई मिलेगी 2.5 वोल्टेज के साथ, यहाँ आपको क्यू ओ एन की सप्लाई मिलेगी। तो ये सप्लाई मीडियाटेक में तो एनसी है, क्वालकॉम में यहाँ पर सप्लाई दी है पावर एक स्विचिंग के साथ, और ये दो सप्लाई आपकी कनेक्टेड है। यहाँ पर आपको बी बैट चार वोल्टेज आउटपुट तब निकलेगा जब बैटरी लगेगी, और यहाँ पर ये आपकी बी पी एच, तो ये 3.6 वोल्टेज, और यहाँ पर ये आपका बन जाएगा ग्राउंड। अब यहाँ पर बात करेंगे तो ये आपकी स्विचिंग के साथ जो यहाँ पर कनेक्टेड होगी इस तरह से, और ये बेसिकली यहाँ पर इस तरह से कनेक्ट हो जाएगी। इसके साथ जो आपका ये कैपेसिटर लगेगा तो ये कैपेसिटर बूट कैपेसिटर होगा, वही चार आठ का वोल्टेज बनाएगा। और उसके बगल में ये जो सप्लाई जाएगी, ये सप्लाई आपको यहाँ पर रजिस्टर के थ्रू ये कनेक्ट हो जाएगी टीएस के साथ में, ठीक है। और ये आपकी रीजन की सप्लाई होगी। फिर उसके बगल में जो सप्लाई होगी वो आपकी सप्लाई बेसिकली ये कैपेसिटर वाली होगी, मे बी ये कैपेसिटर होना चाहिए। तो ये कैपेसिटर आपका पीएमआईडी का कैपेसिटर होगा, और ये वाला जो कैपेसिटर होगा ये ये वाला कैपेसिटर होगा जो कि डी सेलेक्ट वाला कैपेसिटर होगा। तो कुछ इस तरह से आपको सप्लाई यहाँ पर देखने को मिलने वाली है। इससे पहले मैंने आपको पूरी सप्लाई बहुत ईमानदारी के साथ में सर्किट को समझा कर बताया है। बताइए मुझे कमेंट करके कि किस तरह का वीडियो मैंने बनाया है और मे बी आपका नॉलेज बहुत गेन हुआ होगा। थैंक यू वेरी मच ये वीडियो देखने के लिए, और सब्सक्राइब कर लेना और लाइक और चैनल को भाई शेयर करो। 1 लाख होने वाले हैं, क्या कर रहे हो, जल्दी ट्रॉफी दे दो भैया। Thank you very much and like Facebook में देख लेना। और एक और बात, एक और बात भाई, Asia Telecom का टूर्नामेंट होने वाला है क्रिकेट का। हम हर महीने एक भी दिन की छुट्टी नहीं देते, बात तो सही है, पर यार हम ऐसा तो कर सकते हैं ना कि एक क्लास को 10 बजे से ना लेकर 6 बजे से ले लो और फिर 5 बजे उसको छोड़ देंगे, लेंगे तो टाइम पूरा उतना ही। पर हमारा कोई भी टीचर ऐसा नहीं है कि 2 घंटे में भग जाता है, हमारे टीचर भाई बहुत टाइम लेते हैं। तो अगर हम 6 से भी अगर हम 5 बजे पढ़ाएँ और पूरा कंसेप्ट क्लियर करें तो फ़र्ज बनता है कि 7 बजे हम एक क्रिकेट मैच करें। तो हमने क्रिकेट मैच रखा हुआ है, इस बार आप लोग भी आइए, ज्वाइन कीजिए, लाइव देखिए। Asia Telecom में 19 जनवरी को क्रिकेट मैच यूट्यूब और फेसबुक पर लाइव होने वाले हैं, जिसमें हम एक टीम के तरीके से यहाँ पे टूर्नामेंट करेंगे, 4 मैच खेलेंगे और जो विजेता होगा उसको ट्रॉफी दी जाएगी और एक फास्ट बॉलर और एक, एक अच्छा बॉलर और एक अच्छा बैट्समैन। सो उत्साह बढ़ाइए Asia Telecom के इस तरह के बैचेस का। Thank you very much. और दोस्तों एक और बात, अगर आप आईफोन पे काम नहीं कर रहे हैं तो भैया काम चालू करो, क्योंकि अभी बहुत ही कम दाम पे सिर्फ 7,999 रुपये में आपको एक ऑनलाइन कोर्स उनको दे रहा हूं जो एंड्रॉयड पे काम कर चुके हैं, उनको दे रहा हूं जो आईसी पे काम कर चुके हैं, उनको दे रहा हूं जो आप सर्किट समझना चाहते हैं और आईफोन के आईसीओ का टेम्परेचर, आईफोन की आईसीओ को किस तरह से निकालें और कैसे आईसीओ को क्लीन करें, वो टेक्निक समझ, आ, स, आपको समझना है बेसिकली, जो कि मैंने काफ़ी कॉलेजों से, मतलब एक विदेशी कॉलेजों से मैंने पढ़ाई पढ़ के उसमें आपको दिया है। तो आप ले सकते हैं आईफोन 6 से लेकर 12 प्रो तक का ये हमारा सर्किट, ये हमारा कोर्स, जो कि आप एंड्रॉयड के प्ले स्टोर में जाएंगे और आप Asia Telecom सर्च करेंगे, Asia Telecom मास्टर करके, तो आपको हमारा ऐप मिल जाएगा। इसको आप कभी भी है ना, जैसे ही आप इसको एंटर करेंगे ना तो कोर्स को परचेज मत करना, इसमें एक कोड डालना होता है दिवाली का। देखिए तो इस कोड में आपको आईफोन 6, तो सबसे पहले आप आईफोन 6 पढ़िए। टोटल 36 चैप्टर है भाई, CPU तो है, रैम तो है, प्रैक्टिकल वर्क तो है, यहाँ डीएसओ भी है और साथ में यहाँ पर हर आपको सर्किट को एक्सप्लेन करके बताया गया है कैसे, और ईमानदारी के साथ एक एनिमेशन सर्किट्स के साथ। फिर उसके बाद में आईफोन 7 है, तो आईफोन 6 है, आईफोन 7 है, फिर उसके बाद आईफोन एक्स है, फिर उसके बाद आईफोन 11 है और अब उसके बाद मैंने आईफोन 12 डाला है। यूटीडी के डीएसओ है, रीगल के डीएसओ का पूरा ट्रेनिंग है। तो बेसिकली भाई यहाँ तो बहुत तगड़ा माल दिया हुआ है, तो ये आप बिल्कुल ले सकते हैं। और इसके बाद नोटिस कीजिए, सिर्फ सिर्फ आठ हज़ार रुपये में आप नैंड प्रोग्रामिंग नोटिस कीजिएगा, iPhone IC supply testing by DSO, NAND programming, panic report, advance multimeter की बहुत सारी इंफॉर्मेशन, ठीक है, लॉजिक एनालाइजर, इवन मैंने इसमें हैंडटैग भी मैं डालने वाला हूं और बहुत जल्द वो सर्किट को अपडेट करने वाला हूं। नोटिस करो, iPhone 12, CPU RAM, sorting case, network, बहुत सारे फॉल्ट है, बहुत सारे यहाँ पर सोल्यूशंस मैंने यहाँ पर डाले गए हैं। खैर, इस, इस कोर्स के अंदर कम से कम डेढ़ से दो साल मैं बहुत मेहनत करके कोर्स बनाया है और आपको दिया है। कम दाम में इसलिए दिया है क्योंकि आईफोन के अंदर मैं चाहता हूं कि हर एक टेक्नीशियन अब जो एंड्रॉयड में काम कर रहा था वो आईफोन पे काम करे और अपनी कड़ी को जोड़े, ताकि कुछ सेट जो प्राइमरी केसेस में बन जाते हैं, कुछ सेट जो डायरेक्ट सोल्यूशन से बन जाते हैं, उसको खोलने में आप डरे नहीं और ये ना सोचें कि जब तक मैं इंस्टीट्यूट नहीं आऊँगा तब तक मैं सीखूंगा नहीं। So thank you very much. And ये कोर्स परचेज करने के लिए नीचे लिंक भी दी गई है, उस लिंक का फ़ायदा उठाओ। और जो कोड है दिवाली, D I W A L I, बस एक फुल फॉर्म में लिख दो, आपको 20% डिस्काउंट मिल जाएगा और ये आप परचेज कर लेना सात हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये में, जो कि 2 साल की वैलिडिटी के लिए है। और ऐसा कुछ नहीं है कि पहले एक वीडियो डाला, पहले वो समझो नहीं तो अगला नहीं दूंगा, ये सब नहीं है भैया। सारे वीडियो एक साथ है, जो मर्जी आए वो देखो, जहाँ फंस रहे हो वो देखो, वो सारी चीज़ें दी है। पर अगर आप उसको स्टार्टिंग से देखोगे तो समझ में ज़्यादा आएगा। Thank you very much.